Niche monetization, right, आपने सही पढ़ा थंबनेल पे कि अपने niche ko monetize नहीं कर सकते हो तो don't do it. Exactly क्या होता है niche Monetization और niche क्या होता है उसके बारे में मैं पहले वाले वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आपने अभी वो नहीं देखा है तो ये वीडियो देखने का कोई मतलब नहीं है दोस्तों। आप लोगों को पहले वाले वीडियो पे जाना चाहिए और वहाँ पे you need to identify your niche. अगर वो ड्राइंग painting है तो वो वीडियो पूरा देखना चाहिए और आपको लगता है कि जो भी इंटरेस्टेड है ड्राइंग painting में उनको भी वो वीडियो शेयर करना चाहिए। आज बात करते हैं niche ko monetize करना मतलब एग्जैक्टली क्या होता है। देखो जो भी आपका niche है फॉर एग्जांपल, और मैं इसमें इस वाले वीडियो में ड्राइंग painting से रिलेटेड ही बताऊंगा, ऐसे नहीं है। अगर आपका niche डांस है, म्यूजिक है, तो वो भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे और उसमें एग्जैक्टली Monetization क्या होता है और उसको कैसे आप इंप्लीमेंट कर सकते हो उसके बारे में भी बात करेंगे। So stop watching this video. Yes, I said stop watching this video. Take out your paper pen. मैंने पहले भी बोला है आप लोगों को, मेरे वीडियोस देखते वक्त खाली ज्ञान दिमाग में मत भरिए, take it out on paper and pen. मैं तो बोलता हूँ एक डायरी बना लीजिए मेरे नाम से, Harish Dahihande art, Harsh art creation नाम से, और उस पर जितने भी वीडियोस मैं बना रहा हूँ ना उन सब के पॉइंट आउट लिख के रखे। ये वीडियोस आपको लाइफ टाइम काम में आने वाले हैं। ओके, मैं यहाँ पर यूट्यूब के ऊपर टाइम पास करने नहीं आया हूँ। I want to give you a real content जो आप एक्चुअल लाइफ में इंप्लीमेंट कर सको। Understood? So take out your pen and paper. निकाला, रेडी? ओके। Monetization niche जो होता है वो मैंने पहले वाले में वीडियो में बताया। Monetization मतलब उस जो भी आपका niche हुआ है आइडेंटिफाई, उसमें आप लोगों को मनी भी अर्न करना चाहिए, पैसे भी कमाते आने चाहिए। तो उसको कैसे कर सकते हैं, एक दो तीन एग्जाम्पल लेके हम लोग उसको आगे बढ़ाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका niche हुआ है आइडेंटिफाई कि ट्रैवलिंग करना, आप लोगों को घूमना बहुत पसंद है, ओके, या तो आपका niche आइडेंटिफाई हुआ है कुकिंग करना, डांस करना, ड्राइंग करना, painting करना, ये अगर niche आइडेंटिफाई हुए हैं तो इसको Monetization कैसे करना है उसका step one, write it down. Step one, niche का नाम तो आप लोगों ने पिछले वाले वीडियो में लिख के पहले ही ऊपर हेडिंग में डाल दिया होगा, उसके नीचे लिखो उसके बारे में आप लोगों को जितना भी कंटेंट अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल कुकिंग आपका niche आइडेंटिफाई हो गया तो कुकिंग से रिलेटेड जितने वीडियोस है, बहुत सारे लोग हैं जो कुकिंग से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं, तो उनके नाम और वो एग्जैक्टली किस तरह से वीडियो बनाते हैं, बैकग्राउंड में क्या रखते हैं, कंटेंट क्या होता है, किस तरह से प्रेजेंटेशन करते हैं, वो सारी चीज़ें आपको अच्छे से देखनी है। Got it? So first point is you have to find out people from your niche. जो आपके niche में लोग हैं उनके आप लोगों को नाम ढूंढने हैं, उनका कंटेंट कंज्यूम करना है और किस तरह से प्रेजेंटेशन करते हैं वो लिखना है। लिख लिया आप लोगों ने? इसको पॉइंट आउट करके लिख लीजिए। सेकेंड थिंग, जो भी आप करना चाहते हो उसके पॉइंटर्स बनाइए। ओके, niche आइडेंटिफाई होने के बाद फॉर एग्जांपल अभी सेकंड एग्जांपल लेते हैं ट्रैवलिंग का। ओके, तो अगर आपका ट्रैवलिंग हो गया है niche आइडेंटिफाई, तो कौन-कौन से प्लेसेस पे आप जाना चाहते हो पहले उसके सबके नाम लिख लीजिए, और वो नाम लिखने के बाद same thing apply in dance, music, drama, सारी चीज़ों में सेम थिंग अप्लाई होगा। ड्राइंग painting में भी सेम थिंग अप्लाई होगा। ओके, सो ड्राइंग में आप लोगों को कौन-कौन से चीज़ें अच्छी लगती है, water colour, poster colour, acrylic colour on canvas, oil pastel, जो भी अच्छा लगता है जस्ट राइट it down, उसके पॉइंटर्स बनाइए। उसके पॉइंटर्स बनाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, उससे आप लोगों को वीडियोस क्रिएट करने से पहले कंटेंट लिखना होता है। ओके, ऐसे नहीं कि वो अच्छा लगा हम लोग उसको बना रहे हैं, no, first you have to write down the content. अब ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ना, इसका एक चार पेजेस का मैंने कंटेंट पहले बना के रखा है, जो मैंने ऑलरेडी लैपटॉप पे टाइप किया हुआ है, थंबनेल डिसाइड किया हुआ है और उसके बाद ये बना रहा हूँ। So first you need to write down the content. जो भी आपको लिखना है उसके बारे में जो वीडियो बनाना है वो आपको पूरा के पूरा लिख लेना है पेपर के ऊपर, जो पॉइंट्स है, भले आप डिटेल में ना लिखो बट पॉइंटर्स में लिखो, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, but you have to take out the points. Okay, और ये पॉइंटर्स का भी आप स्लाइड बना के वीडियो बना सकते हो, या तो यही पॉइंटर का पोस्ट बना के आप आपके इंस्टाग्राम, फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर सारे अकाउंट पे इसको डाल सकते हो। सेकेंड पॉइंट समझ में आपको क्या करना है, कंटेंट बनाना है। फर्स्ट पॉइंट क्या था कि सबके niche, जो आपके niche में पीपल है उनके ब्लॉग्स देखने हैं, उनके वीडियोस देखने हैं, उनका कंटेंट कंज्यूम करना है और फिर खुद का क्रिएट करना है। ओके, ये होने के बाद third thing what you have to do is, आप लोगों को बहुत सारे वीडियोस, ऑडियो फॉर्मेट या पोस्ट बनाने हैं आपके niche के अकॉर्डिंग। अभी ये देखो, it's not a one day process. Okay, ये सारे जो यूट्यूब पे आप इतने सारे वीडियोस देख रहे हो मेरे, तो ये सारे it's not a one day process, slowly करना होता है, रोज के दो चार एक, हफ्ते में एक दो, क्योंकि आप कॉलेज स्टूडेंट होंगे, स्कूल स्टूडेंट होंगे या जॉब कर रहे होंगे, तो not possible कि एवरी डे होना चाहिए, पर कोई बात नहीं, ज़रूरी नहीं है आपके niche को इमीडिएट नेक्स्ट डे या एक विद इन अ मंथ या विद इन वन ईयर आप लोगों को मोनेटाइज करना है। स्लो प्रोसेस से भी गए आप तो चलेगा, हफ्ते में एक वीडियो दो वीडियो बनाइए, बट बनाइए तो सही। कितने दिनों तक बैठे रहोगे, सिर्फ मेरे हॉबी है ड्राइंग painting और उसको मैं परस्यू करना चाहती हूँ, जादू से तो नहीं होगा। You have to take action right now, right? So आप लोगों को पहले ये niche आइडेंटिफाई करने के बाद उसके वीडियोस बनाने चाहिए, पहले कंटेंट बनाने के बाद। ओके, ये वीडियो होने के बाद उसके बारे में डिस्क्रिप्शन में भी बहुत अच्छे से लिखिए, टाइटल अच्छा दीजिए, थंबनेल कैसे बनाना है वो सीख लीजिए। अभी वो सारी चीज़ें तो मैं यहाँ पर थंबनेल बनाना, उसके वीडियोस अगर आप चाहते हो तो कमेंट में लिखिए, मैं डेफिनेटली उसके भी वीडियोस आप लोगों के लिए बना दूंगा। ओके, बट ये, ये दो तीन स्टेप तो आप पहले ले लीजिए, उसके बाद आपका जो ये थर्ड, ये थ्री स्टेप आपको समझ में आ गए पर पहले वीडियो कंज्यूम करना first point, second point content लिखना, थर्ड पॉइंट वीडियो बनाना। यहाँ तक क्लियर है? अगर कुछ डाउट है तो वीडियो को पॉज करिए, कमेंट में लिखिए और मैं आप लोगों को उन कमेंट्स का डेफिनेटली आंसर दूंगा। ओके, ये तीन पॉइंट्स में जहां भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है just write down in comment section. I want interaction. मैंने पहले ही आप लोगों को बोला मैं यहाँ पर टाइम पास करने नहीं आया हूँ, आप लोगों को रियल नॉलेज देने आया हूँ। तो जहाँ प्रॉब्लम आपको आती है जस्ट कॉन्टैक्ट अस, या तो नंबर दिया हुआ है नीचे उस पर कॉल करिए या तो आप कमेंट में लिखिए। ओके, आगे के पॉइंट पे जाए अभी हम लोग। ग्रेट। फोर्थ थिंग, इसका जो भी आपका niche है, चाहे वो म्यूजिक हो, डांस हो, ड्रामा हो, ये सारी चीज़ों को अच्छे से पहले आप लोगों को सीखना पड़ेगा, राइट। अगर आप लोग देखो niche तक आप पहुंचे हो, वीडियो बनाना शुरू किया, इसका मतलब डेफिनेटली आप लोगों को बहुत अच्छे से वो जो काम कर रहे हो वो आता होगा। ओके, वो देर इज नो डाउट, मुझे कोई डाउट ही नहीं है कि आप लोगों को वो काम नहीं आता है। बट उसके बाद मैं क्यों बोल रहा हूँ सीखना होगा, मैंने पहले नहीं बोला सीखना, सीखना मैंने फोर्थ स्टेप में रखा, बिकॉज सीखना अभी आप लोगों ने इतना काम कर लिया, कंटेंट लिख लिया, उसके बाद हम लोगों को रियलाइज होता है कि अरे ये फील्ड में इतनी सारी चीज़ें हैं, तो अभी ये जो फील्ड है इसके अंदर हम लोगों को डीप में एक्सप्लोर करना है। ओके, सो डीप में एक्सप्लोर करना मतलब क्या, फॉर एग्जांपल ड्राइंग painting है तो मैंने लास्ट वाले वीडियो में भी बताया था, सारे मीडियाज ले, पूरे मीडिया सीख लेने अच्छे से, ऑयल पेस्टल से लेके colour pencil, normal pencil, pen rendering, charcoal, canvas, poster, water colour, ऐसे कोई मीडिया नहीं होना चाहिए जो आपको नहीं आता है। सारे मीडिया का जो है कंप्लीट नॉलेज लीजिए, कोई कोर्स ज्वाइन करिए, किसी टीचर से सीखिए, कुछ भी करिए। अगर वहाँ प्रॉब्लम आता है तो हमारे वेबसाइट पे जाइए harsh art creation dot com पे, वहाँ पर जाके रजिस्टर करिए और आपको एक कंप्लीट ये सारे इसका वीडियो मिल जाएंगे और वहाँ पर से आप सीख सकते हो। You can interact with me directly, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये सीखने के बाद फिर और आप उसके डीप में जाइए, फिर niche में से भी जो एक पर्टिकुलर टॉपिक आपको अच्छा लगा है उसके वीडियोस बनाइए, उसमें बहुत सारा काम करिए। देखो मेहनत तो करनी पड़ेगी। Even I don't have a Harry Potter का छड़ी घुमा दिया और आपको ड्राइंग आ गया, no one can do that. Okay, so आप लोगों को पूरा डीप में जाके वो सब्जेक्ट के डीप में जाके सीखना पड़ेगा। और इसमें एज रिस्ट्रिक्शन कहाँ से आ गया? नो, सिक्स स्टैंडर्ड से लेके हाउसवाइफ, जॉब करने वाले लोग, कॉलेज स्टूडेंट, रिटायर पीपल, हर एक अपनी niche कंप्लीट करके बहुत सारी चीज़ें सीख सकता है and you can monetize that thing. मतलब उसमें से आप लोग पैसे कमा सकते हो and that is easily possible. पर आप थोड़ा एक स्टेप तो लीजिए, पहले थोड़ी सी तो मेहनत करिए। ओके, सो ये होने के बाद आप लोगों को और बहुत ज़्यादा वीडियो डीप में बनाने हैं। इसके बाद जो आपके वीडियोस बनेंगे, कंटेंट बनेगा, उसमें बहुत सारा और डिटेल में आपके पास नॉलेज होगा, तो अपने आप ही वो रिफ्लेक्ट होगा।
Got it? पहले ये फाइव चीज़ें तो कर लीजिए, फिर हम लोग बात करते हैं आगे वाली चीज़ों के बारे में। ओके, पॉइंट आउट लिख लिया आपने सारे, पूरे फाइव पॉइंट आउट्स क्लियर है। अगर कुछ भी प्रॉब्लम है तो write down in comment section. और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर विथ एवरीवन जो भी art फील्ड में या जो भी फील्ड में काम करते हैं, आपको लगता है कि वो मेहनती है, तो आप लोग उनको ये चीज़ प्लीज़ शेयर करिए, बहुत ज़रूरी है। आपके एक शेयर से किसी और का भला हो जाएगा। Am I right? Yes. So thank you so much everyone for watching this video, and bye for now, and see you in the class.